नमस्कार किसान भाइयों, कैसे हो आप सब? आशा करता हूँ ठीक होंगे। दोस्तों, मैं हूं कन्हैया धाकड़ और आप देख रहे हैं Gangeshwar jahar mukt jaivik kheti यूट्यूब चैनल पर खेती जुड़ी जानकारियाँ। दोस्तों, आज बात करेंगे हम मिक्स क्रॉपिंग की, और ऐसी फसल जो किसी भी हालत में ख़राब होती ही नहीं है। मतलब यदि उस फसल की बोए अपन extra फसल के रूप में करेंगे तो निश्चित रूप से कम से कम बिना लागत में तीस से चालीस हज़ार रुपया प्रति बीघा की इनकम हम extra कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे देख पा रहे हैं अभी सरसों की बोई का काम चल रहा है और सरसों का बीज अपनों ने घर वाला बोया है, खाद बीज भी अपनों ने सारे उर्वरक डाल दिए हैं। तो लगभग लगभग जो अभी फर्स्ट की नींव है ना, उस हिसाब से देखें तो फसल में कहीं से कहीं कोई अपने ना कमी बोने में नहीं छोड़ी है। उसके बाद में आगे समय समय सिंचाई करते जाएंगे और फसल को बराबर रूप में लेंगे। लेकिन दोस्तों, बात करते हैं आज अपन जब वीडियो में चर्चा हो रही है कि extra income कैसे करेंगे। दोस्तों, मैंने सरसों की बोई में प्रति बीघे के हिसाब से एक किलो सरसों लगभग बोई है। दोस्तों, इसके साथ में मैंने एक फसल और लगाई है। सरसों की फसल रहेगी और साथ में एक फसल और भी रहेगी। वो फसल सरसों की कटाई जब सरसों पक जाएगी, अपनी कटाई हो जाएगी, तो दोस्तों उसके बाद में अपन सरसों की कटाई कर लेंगे ना, तो साथ ही साथ में वो फसल भी कट जाएगी। और उस फसल की कटाई के बाद में या तो आप बिल्कुल नीचे से कटाई कर दीजिए सरसों की, यदि थोड़ी तीन चार अंगुल इंची मतलब डंकल रह जाए और ऐसी कटिंग हो रही है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि लेबर अपने हिसाब से मिले, ठीक है। तो मानो तीन चार इंची अंगुल ऊपर से कटाई हो रही हो, तो उस समय अपन जो बकरी होती है, भेड़ होती है, इनको एक बार खेत में चरवा दीजिए। तो क्यों वो क्या हो जाएंगे, जो सरसों कट गई अपने, उसके बाद में जो अपना extra फसल लगा रहे हैं वो फसल को बिल्कुल जहाँ तक उनके मुंह में वो डंकल आएंगे, तना आएगा, पत्तियां आएगी, वहाँ तक वो खा लेंगे। उसके बाद में दोस्तों तुरंत बीस से पच्चीस किलो यूरिया प्रति बीघे के हिसाब से देकर पानी सिंचाई कर दीजिए। और जो extra फसल अपन बो रहे हैं ना, उसमें तीन पानी कुल लगेंगे, इसके अलावा कोई खर्चा नहीं है। सिर्फ बीस से पच्चीस किलो यूरिया का खर्चा है। Extra बोई अपने को करनी पड़ रही है, हके जो जोते जो खेत की है ना वो नहीं करनी पड़ेगी अपने को, बिजाई अलग से नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है। अब डायरेक्ट अपनी फसल तैयार होगी। दोस्तों, ये फसल अलसी के अंदर, मेथी के अंदर, यहाँ तक लोग गेहूँ के अंदर, सरसों के अंदर मिक्स क्रॉपिंग करके ले रहे हैं। तो दोस्तों, बात करेंगे आज अपन सरसों के साथ में रजके की खेती। ये वही रजका है जिसको गाय भैंसों के लिए अपन हरे चारे के रूप में काम में लेते हैं। दोस्तों, रजके का बीज अपने को लगभग 500-700 ग्राम प्रति बीघे के हिसाब से ही छिड़क कर छिड़क कर लगाना है। इससे ज़्यादा बीज अपने को नहीं लगाना। यदि ज़्यादा बीज लगा देंगे अपन तो अपनी सरसों को वो दबा देंगे। 500-700 ग्राम बहुत ज़्यादा बोल दिया हमने। 400-500 ग्राम हो तो चलेगा, लेकिन 400-500 500-700 ग्राम बीज सरसों के अंदर चल सकेंगे। यदि मेथी और अलसी के अंदर अपन यदि बोई करेंगे तो उसके अंदर तो 300-400 ग्राम बीज ही चाहिए क्योंकि सरसों की फ़सल बड़ी हो जाएगी ना तो ये रजका जो अपन छिड़क, बीज छिड़क रहे हैं ना, वो अंदर दब जाएगा। और जब सरसों की कटाई कर लेंगे, उस समय फिर ये अपना वापस फैल जाएगा। और अच्छे खासा मात्रा में इसके फल आएँगे, ऊपर जो मरकी आती है छोटी छोटी वो आएगी, बीज आएँगे। और दोस्तों, इस रजके के बीज की अपन बात करें तो लगभग अभी हमारे यहाँ पे साढ़ा तीन सौ से चार सौ रुपये किलो लोकल बिक रहा है। किसानों से लोग ले जा रहे हैं, व्यापारी लोग ले जा रहे हैं थोक में। और जो इसका दुकानों पे रिटेल भाव है, वो चार सौ से लगाकर पाँच सौ रुपये किलो तक का भाव है। और हर किसान, हर जो पशुपालन करने वाला किसान है, जो पशुपालन करने वाला आदमी है, वो हर आदमी रजका बोता क्योंकि इसके अंदर न्यूट्रिशन और जो इसके बेनिफिट है ना, पशुओं के लिए बहुत ज़्यादा है। न्यूट्रिशन वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है इसके अंदर और पशु बहुत चाव से खाते हैं इसको। तो दोस्तों, इस तरह से अपन सरसों के साथ में रजके की खेती के मिक्स क्रॉपिंग करके बो सकते हैं और अच्छा खासा अर्निंग इससे अपन ले सकते हैं। दोस्तों, उस जब अपन रचका सरसों काट ली, रचके में बीस से बीस से पच्चीस किलो यूरिया देकर पानी दे दिया तो किसान भाई उसके बाद में दो सिंचाई के बाद में अपने को एक बार हो सके तो कीटनाशक का स्प्रे करना है, ताकि इल्ली हुई या जो अपने कॉकरोच कारी बोलते हैं हमारे क्षेत्रीय भाषा में, आपकी क्षेत्रीय भाषा में क्या बोलते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा, उस वो कभी कभी लगती है, लेकिन जहाँ पथरीली, जहाँ ज़मीन के दरारें नहीं आती है वहाँ पे वो जानवर नहीं लगता है, लेकिन जहाँ खेत में दरारें आती है ना वहाँ पे कहीं कहीं वो जानवर लगता है, तो उसका एक दो बार स्प्रे अपन ज़रूर कर सकते हैं सेफ्टी के लिए, और हो सके तो खेत में दरारें नहीं आए उससे पहले पानी दे दीजिए। तो उससे क्या होगा वो जो कॉकरोच कीटनाशक सॉरी कॉकरोच होता है ना, वो खेत में नहीं पनप पाएगा और अपने जो रजके की फसल है वो बराबर अपने को मिलेगी। तो दोस्तों उत्पादन की बात करें तो 50 किलो से लगाकर प्रति बीघा क्विंटल क्विंटल भी लोग इसका रजके का बीज निकाल रहे हैं और साढ़े तीन सौ का भाव माने अपन तो एक क्विंटल बीज का पैंतीस हज़ार रुपये होता है। कोई खर्चा नहीं है, नॉर्मली खर्चा है, कोई फसल की extra बुआई नहीं करनी, हके जोताई नहीं करनी। तो इस तरह दोस्तों अपन भी, आप भी रचके में, सॉरी, सरसों में, गेहूँ में, अलसी में, मेथी में, जिस किसी फ़सल में भी चाहें तो साथ में मिक्स क्रॉपिंग करके एक extra अर्जन, मुनाफा अर्जन कर सकते हैं। सरसों की पैदावार में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में यहीं तक। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में एक नई जानकारी साथ में। और दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा। और जो जो चैनल पर पहली बार है वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो दोस्तों, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ में। एक हाँ दोस्तों, एक आपको मैं रचके के बीच बता देता हूँ, जो भी मैं वर्तमान में खेत में छिटक रहा हूँ। किसान भाइयों, ये देखिए, ये रजके का बीज है। इसके मार्केट का भाव अभी चार सौ से लगाकर पाँच सौ रुपये किलो है और किसान के यहाँ से तीन सौ, साढ़े तीन सौ रुपये किलो में व्यापारी लोग थोक में ले जा रहे हैं। और दोस्तों, यही रजके का बीज अपनों ने इस खेत में सरसों के साथ में लगाया है, जिसमें अभी पानी चल रहा है और पिलाई हो रही है। तो दोस्तों, इस तरह से आप भी मिक्स क्रॉपिंग करके एक्स्ट्रा बेनिफिट कमा सकते हैं। तो दोस्तों, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में एक नए जाने के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।